हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Nursing ki Duniya में। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव रहने वाली है anm 10709 के रिगार्डिंग। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग ये जानेंगे कि BTSC ANM का यहाँ पे 10709 का क्यों धरना हुआ है एंड इसके साथ ही तेजस्वी का फिर से घेराव। देखिए आज की जो वीडियो है ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है, सो वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर बने रहे। तो चलते हैं हम साथियों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इन्फॉर्मेशन को। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि मेरे द्वारा दिया गया हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन बिना किसी देरी के सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओके साथियों, तो समय को ना गंवाते हुए हम चलते इन्फॉर्मेशन की ओर। तो साथियों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि आज का प्रभात खबर का न्यूज है कि पीएमसीएच में तेजस्वी यादव का अस्थायी बहाली को लेकर यहाँ पे नर्सों ने किया घेराव, यानी कि पीएमसीएच में जो है नर्सों ने किया है घेराव। किसका? तो तेजस्वी यादव का, जो कि हमारे बिहार के उप मुख्यमंत्री एंड बिहार के यहाँ पे स्वास्थ्य मंत्री हैं। यहाँ पे साफ साफ कहा गया है कि पीएमसीएच में यहाँ पे कैथ लैब का उद्घाटन करने पहुंचे उप मुख्यमंत्री व स्वास्थ्य मंत्री तेजस्वी यादव का वाहन जो है अस्पताल व नर्सों के यहाँ पे अन्य संविदा कर्मियों ने घेरा संविदा कर्मियों ने घेराव किया। संविदा कर्मियों ने, हाँ आज के वीडियो में हम ये भी जानते हैं कि संविदा कर्मियों ने यहाँ पे क्यों घेराव किया, क्योंकि उनका एक ही कहना है कि यहाँ पे संविदा कर्मियों को क्या किया जाए तो परमानेंट किया जाए। एंड इसके साथ ही बीटीएससी, जो अभी अभी BTSC 10709 की जो यहाँ पे वैकेंसी आई थी, जिसका ऑनलाइन एप्लीकेशन किया गया था, यहाँ पे जो भी जो भी नर्सें हैं उनका कहना है कि बीटीएससी में जो भी संविदा कर्मी है उनका कहना है कि यहाँ पे बीटीएससी वालों में सबसे पहले अपॉर्चुनिटी मुझे मिलने चाहिए, यानी कि जितने भी संविदा कर्मी हैं उन्हें पहले यहाँ पे परमानेंट करें, then जो भी यहाँ पे जिनका भी रैंक वाइज मार्क्स वाइज जो भी है उनको बाद में लिया जाए। सो यहाँ पे एक तरह से सही भी है क्योंकि वो जो है पहले से यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं। तो संविदा कर्मियों के लिए उन्होंने कहा कि उन्होंने नर्सों व स्वास्थ्य कर्मियों का अस्थायी बहाली की मांग की। तो जैसा कि हम पिछले वीडियो के माध्यम से आप लोग को बता चुके हैं कि अब जो है बीटीएससी के द्वारा या कोई भी अगर बहाली निकलती है यहाँ पे हेल्थ विभाग में, ठीक है, तो वो जो है परमानेंट ही होगी। लेकिन जो पहले से जो यहाँ पे पहले से संविदा पे यहाँ पे जॉब कर रहे हैं उनकी भी तो कुछ यहाँ पे मांग होनी चाहिए। तो उन्होंने मांग किया है कि पहले बीटीएससी के अंतर्गत मुझे यहाँ पे परमानेंट करें। तो उन्हीं के रिगार्डिंग जो है स्वास्थ्य कर्मियों का स्थायी बहाली का मांग बहाली का मांग की है। मौके पर सुरक्षा कर्मी पहुंचे और नर्से को समझा बुझा कर यहाँ पे शांत करवाया गया है। एंड इसके साथ ही आप ये भी देख पा रहे होंगे कि समझा बुझाकर शांत कराया। उसके बाद जो है वही तेजस्वी यादव ने अपने भाषण में कहा है जो कि पहले ही कहा है कि संविदा पर काम कर रहे कर्मियों को चिंता करने की कोई बात नहीं है। इन्होंने पहले भी ये बात कही थी और फिर से इन्होंने ये बात कहा है। उनके पक्ष में स्वास्थ्य विभाग कार्य कर रहा है, जो कि बहुत ही जल्द खुशखबरी दी जाएगी। ये जो खुशखबरी है जितने भी संविदा कर्मी हैं उनके लिए है, ठीक है। संविदा कर्मी को यहाँ पे फाइनली परमानेंट करने की बात कह दी गई है। तो साथियों कैसी लगी वीडियो? I am sure कि इस वीडियो से आप संतुष्ट होंगे तो वीडियो को लाइक करेंगे और चैनल पे पहली बार हो चैनल को बस सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं हम साथियों next informative and authentic video के साथ, तब तक के लिए चैनल पे बने रहें। बाय बाय, टेक केयर साथियों।